हेलो गाईज नवश्कार दिस्टाइट शुवम स्वानकार और आप सभी का एक बार फिर से हार दिख वागद तो गाईज आज 20 जनवरी है कल है 21 जनवरी और कल है आपका सुचना साय का एक्जाम का समय दिमाग में सेट रहे वैसे है आप सभी के वट फिर भी 10 बजे से 1 बज जो पूरी आज मेर जो हां पर भी आवंटित सेंटर वहां पर आया होगा ठीक है तो सब लोग जो है पहली बार तो की जिनका कल एक्जाम है और अलग-अलग शहरों में तो वो कोशिश करें आज रात को यह वहां पर पहुंच आए क्योंकि कल सुबह एक गंटे से पहले जो जरूर लग जाओ अब उसके बाद में जो है कि भाई-बाइचान सवानों बस गई है लोग वो जो सेंटर वाले हैं वो चेक करने में डिले करें वो अलग बात है तो उन पर डिपेंड नहीं रहिएगा कोशिश करिएगा कि उससे भी पहले साड़ी आट बज़े तक जो है कि वहां पर लाइन में लग जाए ताकि आपकी चेकिंग हो सके ठीक है इसमें आप लोगों को जो है क्या-क्या लेके जाना है तो इड्मिट कार्ड होना चाहिए इंटरनेट से डाउनलोड किया आधार कार्ड ही अनिवारे ध्यान रखना पैन कार्ड राशन कार्ड ठीक है तो यह वाला जो फंडा लिखावा उसको चेक कर लाए यह नहीं चलेगा बिल्कुल बराबर होने चीए जैसे बारा बारा उनीस सो बराण वे तो जिस पर यह लिखी हुए वही चलेगा यह वाला आधार कार्ड नहीं चलेगा दूसरी बात इंपोर्टन तीसरा एक लेनी है ढाई भाई ढाई की जिसे हम लोग स्टांप साइज फोटो बोलते हैं हालां कि नहीं है तो पासपोर्ट साइज लेके चले जाना उसको कटिंग करकर के जो अटेंडेंस शीट होती उसके उपर चिपकाई जानी होती फिर आपका वहां पर साइन किया जाता है ठीक ह है उससे पहले कोई कीमत वहां पर पहुंची है ठीक है अगली काम की बात यह है कि अब सर हमें आज कुछ पढ़ना है अब देखो जो पढ़ना है आप लोगों ने जनवरी में वेकेंसी आई थी वापस जनवरी आया बारा महीने का समय मिला जो आपने पढ़ा पढ़ लिया है बहुत अच्छी बात जिननों ने नहीं किया है वह बैठे बैटे टाइम पास नहीं करें इस किताब को लेकर बैठे और जितने भी सवाल बचे हैं इसके ताब के वो करते रहें ठीक है अगली बात कि अब हमें कुछ भी नहीं पढ़ना जितना हो चुका है काफी Ćप तो नहीं तो आप exam से बाहर हो सकते हैं तो अब क्योंकि आप सब को पता है कि यहाँ पर जो है वो negative marking जो है वो नहीं है तो जब negative marking नहीं है तो हमें 5 वे option तक तो जाना ही नहीं हम तो 1-4 तक ही जो आते हैं कर देंगे और जन नहीं आ रहा है वहाँ पर हम लोग टोरा मार सकते हैं तो नकारात्म का अंकन नहीं है इस examination में तो आराम से ध्यान से एक से लेकर 4 option तक ही focus करें कि हमें तो इनी में से भढ़ना है अब कहीं कहीं बार क्या होता है कि जब हमें ऐसा negative marking नहीं है मिलता है ना तो हम सही आते आते भी गलत कर देते हैं तो मेरा एक ध्यान से बात समझिएगा एक से लेकर के 150 तक के परस्णों को पहले पढ़िएगा OMR sheet में अपनी detail बढ़ दी OMR sheet side में रख दो अब एक से लेकर 1500 तक परस्ण पढ़ो अपने हाथ में pencil, pen या जो भी आपके पास में वो रखो अराम से एक प्रस्ण पढ़ो अगर आपको उत्तर आता है 100% sure हो तो answer के पहले एक छोटा सा dot लगा दो टिक विक मत करो, paper बिगड जाता है अराम से, dot लगाया, सही है, ठीक है नहीं है, थोड़ा बहुत भी doubt है जैसे यहाँ पर A, B, C, D, E है मुझे C, D में doubt है तो इतना सा लेकर यहाँ पर छोड़ दो कि भाई मुझे यहाँ doubt है एक से लेकर 1500 तक जाओ फिर वापस एक पर आओ अब जहाँ पर आपने single dot किया था जिसमें आप 100% शोड़ थे उस प्रसंद को ध्यान से पढ़ना उस प्रसंद के नंबर को ध्यान से देखना और ओमार शीट में नंबर को ध्यान से मैच करना पांचवे में मैंने C पे dot लगाया था फिर मैं यहाँ पर C को कोला कर दूँग ठीक है ऐसे करते हैं एक से डेट सो तक जिसमें आप 100% शोड़ थे वह वहाँ पर कर दो फिर आओ उन पर जहां पर आप लोग दो-दो में फिर एक बार प्रसंद को रिवाइज कर लो आपने जो आज तक पढ़ा उसको रिवाइज करने की कोशिश करो दिमाग में क्या हो सकता है फिर आपको वहाँ पर कहीं न कहीं आइडिया मिल जाएगा और नहीं मिले तो अपनी तरब से जो बेस्ट है वहाँ पर दीजिएगा ध्यान में देखेगा माना कि छटे में मुझे COD में डाउट था लेकिन मुझे लगता है D हो सकता है तो D को वहाँ पर गोला करता है कुछ ऐसे प्रसन जो मुझे बिलकुल भी नहीं आते हैं होता है 100% होता है ऐसे भी प्रसन आते 5-10 प्रसन जो आपने नहीं पड़े हैं जो नहीं करने वाले होते हैं लेकिन हमारे negative marking नहीं है वैसे भी उन प्रसनों में भी अगर टोरा मारो तो ऐसे मारो कि भाई आपको प्रसन समझ में नहीं आया लेकिन option आपको आते हैं option चारो option देखो चारो option में कौन सी चीज़ relate करती है और कौन सी चीज़ relate नहीं करती है वैसे करके भी आप लोग वहाँ प्रक्यूशन कर सकते हैं ठीक है तो ध्यान रहेगा पांचवे option तक अपने जाने की कोई ज़रूत नहीं है एक से चार के बीच में रहना है पेपर को ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि क्या होता है कि जब negative marking नहीं होती और कल से क्या है वो SOG छापे मारी शुरू कर चुका है तो उससे भी थोड़ा सा दिमाग को tension होती है कि क्या होगा क्या नहीं होगा आराम से बेफिक्र होके आप से बड़ा intelligent person इस दुनिया में कोई नहीं है कल के exam में ध्यान रखना कि वो जो तीन गंटे हैं वो जो तीन गंटे हैं वो आपकी आने वाली पुष्टे चेंज कर सकती है वो तीन गंटे जो है वो आपके पीछे जो आपके माता पिता है उनके भविश्य को उनके आने वाले जो दिन है शायद उनको सुधार सकती है वो तीन घंटे में आपके सामने केवल एक ही टारगेट है वो है आपका पेपर उस पेपर को सही करना है ना इधर बंदा बैठा है उससे कोई मतलब है ना इधर बंदा बैठा है इससे कोई मतलब है हमें किसी से मतलब नहीं है हमारे सेंटर में हमारे exam के room में कौन बन्दा है, कौन duty देरा में KISI से मतलब नहीं, मुझे केवल paper से मतलब है ये 3 घंटे जो है, वो मेरा भविश्य सुदार सकते हैं, वो मेरे बेटों का, मेरी बेटी का, मेरे बच्चों का, भविश्य सुदार सकते हैं, वो मेरी family का, से कर रहे हैं ना उन 3 घंटों पर focus करो तीन घंटों पर अच्छे से पेपर पर focus करो विल्कुल desperate विल्कुल भी विल्कुल भी जो है ना कि tension में मता ना कि ओhou मुझे यह यह नहीं आता वो नहीं आता समझ मारी बात नोकरी छोटी हो चाए बड़ी हो नोकरी नोकरी होती है जिसमें आपको हर साल तीन इंक्रिमेंट मिलते हैं अगली साल वापिस एक जून जनवरी में मिलता है एक जुलाई में मिलता है एक एन्वल इंक्रिमेंट मिलता है हर साल आपकी तंखा बढ़ती है घटे सब लोग चेंज हो सकते हैं, मेरा समाज में जो ओहदा है वो चेंज हो सकता है, आज मुझे लोग कैसे देखते हैं, कल लोग मुझे कैसे देखेंगे, बहुत चेंज हो सकता है, सारी की सारी कहानी केवल दस बज़े से लेकर के एक बज़े तक निर्भर करती, आप दस बज़े है मीठी गो लिए गलत करते हो तो वो बिल्कुल गडबड गो लिए तो आप अब मैं यह नहीं बोलूँगा कि मैं शाम को क्लास करूंगा मैं कल क्लास करूंगा सुबह मेरा वो वीडियो देख लेना कुछ नहीं देखना आप ने जो देखा देख चुके जब आप 364 दिन जो ऐसा नहीं के 12 मैंने की क्रोनोलोजी लाकर के बढ़ जो नहीं इंटरनेट पर मिल जाएंगे कहीं से भी संक्षिप्ठ नोट्स एक दो पेपर पे जो है वो डाउनलोड कर लो इस और कुछ नहीं पढ़ना है बस ध्यान रखना 10 बजह से 1 बजह तक का आपके जो सकता है तो आज में जीना है दस से लेकर एक बजे तक उसी समय में जीना है उसी समय में पेपर को अच्छे से करना है जो बैस्ट है वो बैस्ट है जो आता है वो आता है जो नहीं आता है वो भी आता है वो कुछ जबरदस्ती में जल्दबाजी में किसी प्रकार का आंसर नहीं देना प्रसंद पढ़ लिया अराम से एक मिनिट तक प्रसंद को पढ़ो उत्तर को पढ़ो दिमाग में सोचो एक मिनिट बहुत होता है साथ सेकंड का समय दो लाइन और चार ऑप्षन पढ़ने में बहुत है हिंदी समझ में नहीं आती इंगलिस की लाइन पढ़ लो अराम से ऑप्षन दो आराम से आंसर दो तीस मिनिट और बचेंगे और इस बार तो दस मिनिट और दिये हैं आप लोगों को हना जिसमें वो पां अब मिनिटे डेट घंटा नहीं समय बहुत है कोई प्रब्लम नहीं आराम से जस्फोकस रहना इधर उधर का दिमाग उन तीन घंटों में बिलकुल भी नहीं टहलने देना है ठीक है हना बो बस ये बिलकुल अच्छे से ध्यान रखिएगा ठीक है आप सभी को आल दे वेरी best thank you so much